Now students, we discussed the third type of motion which is known as vibratory motion. तो vibratory motion के case में हम देख सकते हैं, consider a baby in a swing as shown in figure 2.10. आप इस baby को देख सकते हैं, यह swing में है. यह swing अपने एक axis, these are the two lines along which a swing is attached to its poles. अगर कोई भी body अपनी mean position के along to and from motion करती है, mean position is its central position, students. तो आपके पास कोई भी body system अपनी mean position के about, to and from motion करती है, तो हम कहते हैं वो vibratory motion है, इसको हम डिसकस करते हैं कि कैसे करती है, यहां पे आप देख सकते हैं कि यह इसकी mean position है, जिस पे यह rest पे है, यह string यहा तो इससे forward move करता है, यह backward move करता है, तो this is the mean position, यहां से swing forward आता है, again mean position प and from motion of swing, इसी तरह गर आप पेंडूलं के case में लेखें, तो पेंडूलं का clock का यह पेंडूलं जो होता है, यह अपनी mean position पे होता है, this is the central position of pendulum clock, जिससे हम हम इसको on करते है, तो यह इस central अपनी mean position से, या तो right पे move करता है, right से वापस आते है, अपनी mean position पे, then left पे move करता है, again right से मीन पोजिशन और लेफ पर मुव करते हैं इसी तरह इसकी मुवमेंट स्टार्ट रहती है तो यह भी हम टू एंड फ्रो मोशन कहेंगे अब आप मीन पोजिशन इसको हम अब डिसकस कर लेते हैं जिस तरह आम नहीं यहां पे का कि यह स्टार्ट और बेक्वर्ड मुव करती है अपनी मीन पोजिशन के अलाउं जब भी कोई बाड़ी अपनी मीन पोजिशन के अलाउं टू एंड फ्रो मुव करती है तो हम कहते हैं उसने वाइब्रेटरी मोशन को पोजेस किया एक और हम यहां पे एक्जेंपल डिसकस करेंगे फिगर 2.11 शोज तो एंड फ्रो मोशन आप पेंडोलम अफ अ क्लॉक अबाउट इस मीन पोजिशन विच विच इसकस अरलियर अच्छा आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स की इस फिगर में आपके पास दो सचर्ड़्स है जो के एक सीसा पे प्ले कर रहे हैं इसमें यह सीसा की मीन पोजिशन होती है इस लाइन जो मैं आपको देखा रहूं जिस पर यह सीसा बेस कर रहा होता है यह इसकी मीन पोजिशन होती है यह सीसा यह तो इससे अप मूव करता है यह डाउन मूव करता है दो ही कंडिशन हो सकती है तो यह आपको डाउन वर्ड जो मोजिशन होती है सीसा की अबाउट इस मीन पोजिशन तो इसको हम टू एंड फ्रो मोजिशन भी कह सकते हैं और सीसा बाउट इस मीन पोजिशन, that's why हम कहते हैं कि हमारे पस ये सीसा भी वाइबरेटरी मोशन को पोजेस करता है, अबेबी ने क्रेडल मुविंग तू एंड फ्रो, तू मोशन आफ दी हैमर ऑफ रिंगिंग अलेक्रिक बैल, आपने रिंगिंग अलेक्रिक बैल के हैमर को भी देखा होगा कि वो भी अपनी मीन पोजिशन से टू एंड फ्रो मूव करता है, और सम आफ दी इग्जेंपल्स आफ वाइबरेटरी मोशन इसी तरह आपके पास जो उनसे स्ट्रिंग होते हैं सतार के, वो भी आपके पास एग्जेंपल्स होती हैं वाइबरेटरी मोशन के क्योंके वो भी अप एंड डाउन मूव हो रहे होते हैं अपनी मीन पोजिशन से, तो स्ट्रिंट्स जब भी हमारे पस कोई भी बाडी अपनी मीन पोजिशन से टू एंड फ्रो, टू एंड फ्रो, डिफरेंट केसे में डिफरेंट चीज़ हो सकती है, जिस तरह सीसा के के इसमें आपन डाँड दाउन मोवमेंट होती है. इस स्विंग के केस में फारवर और बैक्वर्ड मूवमेंट होती है. जब के पेंडोलम के केस में राइट और लाफ मूवमेंट होती है. इन तमाम मूवमेंट सकामlaws तो और फो मोशिफिट हैं. But about a mean position is important. एंड के जिस्ट हैं भी कोई भी बाड़ी अपनी मीन पोजिशन के अलांग टू एंड फो मूफ करती है तो हम कहते हैं उसने वाइब्रेटरी मोशन को पोजस किया that's the end if you have any questions regarding the topic आसकेट on the whatsapp group thank you very much students Allah